नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा gyanvapi masjid में चल रहे asi survey में प्राप्त हुई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी के बारे में। तो तीसरा दिन था asi survey का, सर्वेक्षण का, और इस पे एक Shivling जैसा पत्थर मिला है मस्जिद के प्रेमाइसिस में। और इसी डिस्कवरी के बाद वाराणसी के लोकल जज ने इस मस्जिद के प्रेमाइसिस को सील ऑफ करने का आदेश जारी किया है। तो आज यानी कि 16 मई को वाराणसी के सिविल जज के द्वारा यह आदेश पास किया गया कि जहां पर वो Shivling प्राप्त हुआ है उस एरिया को सील ऑफ कर दिया जाए gyanvapi masjid में। तो इस पूरे मामले की डिटेल हम जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे टेलीग्राम चैनल्स पर आप lecture के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप पर पॉलिटी की हमारी सीरीज चल रही है, एमसीक्यू सीरीज, जिसमें शाम 6 बजे हम एमसीक्यू क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। Do join in for that. Unacademy platform पर एक छोटा सा 4 दिन का कोर्स लेकर मैं आ रहा हूं, जिसमें 2022 के एग्जाम के लिए हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर के current affairs को हम डिस्कस करेंगे। दिन में 3:30 पे इसकी क्लासेस स्टार्ट होंगी। Do join in this course, link नीचे डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में दिया गया है। kashi vishwanath mandir और gyanvapi masjid, इन दोनों के इतिहास के बारे में मैं आपको बताता हूं। तो देखिए, जो लोकेशन है वहां पर kashi vishwanath mandir कई सदियों से मौजूद है और kashi vishwanathtemple भगवान शिव के जो 12 ज्योतिर्लिंग हैं उनमें से एक है। तो देखिए, देश में जो 12 ज्योतिर्लिंग है वो आपको इस मैप पर नजर आ रहे हैं। तो इनमें से Varanasi one of the oldest jyotirlings that is present. मंदिर में पूजा होती है बाबा विश्वनाथ यानी कि शिव जी के एक अवतार की। ये मंदिर कितना पुराना है वो हमें इस बात से पता चलता है कि पुराणों में इसका जिक्र किया गया है। तो पुराण जो लिखे गए थे अप्रोक्सीमेटली थर्ड फोर्थ सेंचुरी के आसपास कई पुराण लिखे गए थे। तो स्कंद पुराण में इसका जिक्र मिलता है हमें। काशी खंड में जो ह्यूएन सांग जैसे फॉरेन ट्रैवलर्स भारत आए थे उन्होंने भी काशी विश्वनाथ में एक मंदिर होने का जिक्र किया है। राजघाट जो इस मंदिर के पास में ही स्थित है गंगा नदी के किनारे, वहां पर एक्सकेवेशन जब हुए तो नाइन टेंथ सेंचुरी के कई स्ट्रक्चर्स मिले थे, नाइन टेंथ सेंचुरी बीसी के। हालांकि वो मंदिर से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं थे, लेकिन हाँ, इस क्षेत्र में आबादी है, बसावट है आज से 3000 साल से, ये तो कंफर्म्ड है। In fact Varanasi is suppose to be one of the oldest cities in the world. जो ओरिजिनल मंदिर था वो एग्जैक्टली किसने बनवाया इसके बारे में जानकारी हमें नहीं है। कुछ जगहों पर राजा विक्रमादित्य ने बनवाया था ये बताया जाता है, लेकिन वो हिस्टोरिकली थोड़ा सा ड्यूबियस फैक्ट है। मंदिर तोड़ा किसने ये बिल्कुल कंफर्म है। 1194 में पहली बार मंदिर को तोड़ा गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। बहुत बार मंदिर टूटा है, बना है उसी जगह पर। तो 1194 में Qutubuddin Aibak, who was an army general of Muhammad Ghori, उसने यहाँ पर इस एरिया में जब हमला किया था, राजा ऑफ कन्नौज से लड़ाई हुई थी, कन्नौज के राजा को हराने के बाद ही वेंट टू वाराणसी और वहां पर कई मंदिरों को तोड़ा, जिनमें सबसे प्रोमिनेंट ये वाला मंदिर था। हालांकि सल्तनत टाइम पीरियड में ही इसके 30-40 साल बाद मंदिर को फिर से बना दिया गया। सो अराउंड 1230 when Iltutmish was the Delhi Sultan, उस समय एक गुजराती मर्चेंट ने बहुत बड़ा दान देकर इस मंदिर को फिर से बनवाया। ये मंदिर लेकिन फिर से तोड़ा गया 200 साल बाद during the rule of either the Sharqi dynasty और द लोधी डायनेस्टी। तो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स दोनों का ही नाम लेते हैं, तो या तो हुसैन शाह शर्की जो कि जौनपुर से रूल कर रही थी शर्की सल्तनत, इसके बारे में मैंने अपने मिडीवल हिस्ट्री के lecture में भी डिस्कस किया था। तो या तो शर्की सल्तनत के टाइम पे तोड़ा गया या फिर सिकंदर लोदी, इन दोनों में से किसी एक के समय काल में मंदिर दूसरी बार पूरी तरह से तोड़ा जाता है। तीसरी बार मंदिर को बनाया गया मुगल बादशाह अकबर के काल में। तो अकबर के टाइम पीरियड में दो senior most Hindu army generals या फिर एडमिनिस्ट्रेटर्स जो थे उन्होंने मंदिर को बनाने में अपना योगदान दिया। तो आमेर के राजा Mansingh, who was one of the most senior generals of Akbar and one of the Navratnas as well, इन्होंने यहाँ पर नया मंदिर बनवाया। और राजा टोडरमल जो एक तरह से अकबर के फाइनेंस मिनिस्टर थे, इन्होंने भी इस मंदिर को बनाने में बहुत योगदान दिया। इनफैक्ट टोडरमल क्योंकि खुद फाइनेंस मिनिस्टर थे तो काफी पैसा इन्होंने स्टेट का भी लगा दिया था यहाँ पर, तो इसीलिए कई लोग ये कहते हैं कि अकबर के समय काल में मंदिर राज्य के द्वारा बनवाया गया। वेल टू बी ऑनेस्ट राज्य के द्वारा नहीं बनवाया गया था, वो टोडरमल का एक इनिशिएटिव था, but he must have got some funds for that somehow, तो फंड्स तो लगाए थे, बनवाया इन दोनों नहीं था, ये बिल्कुल श्योर है, अकबर ने मंदिर नहीं बनवाया था। अब इस मंदिर में आगे चलकर बहुत सारे राजाओं ने अपने अपने एडिशंस करवाए, किसी ने कोई छोटा सा पार्ट रेनोवेट करा दिया, किसी ने कोई और एडिशनल हिस्सा बनवा दिया मंदिर का, तो ये सिलसिला अब चलता रहेगा। तो सेवनटीन सेंचुरी में सबसे प्रोमिनेंट था ओरछा के राजा वीर सिंह देव ने यहाँ पर टेम्पल को फिर से रिफर्बिश कराया। तो ये जहांगीर के एक टाइम पीरियड में होता है। So they were also under the suzerainty of Mughals, the rajas of Orchha, तो इन्होंने इस मंदिर को रिफर्बिश कराया। लेकिन जब औरंगजेब का शासन आता है तो औरंगजेब जो मुगल बादशाह है, he was not religiously tolerant. Aurangzeb ने कई हिंदू मंदिरों को तुड़वाया था और उनमें सबसे प्रोमिनेंट ये वाला मंदिर है। तो कृष्ण जन्मभूमि वाला जो मंदिर और वाराणसी में जो विश्वनाथ मंदिर है, इन दोनों को यहाँ पर तुड़वाया गया था during the time period of Aurangzeb. अब उसके भी समय काल अलग अलग बताए जाते हैं, कुछ जगह हिस्ट्री में 1664 ईयर बताया गया है, कुछ जगह 1669 बताया गया है। So we are not sure about the exact year, but yes some time in the middle of seventeen century Aurangzeb के शासनकाल में काशी विश्वनाथ मंदिर को तोड़कर उसकी जगह पर एक मस्जिद बनाई जाती है जिसे कहते हैं gyanvapi masjid. ज्ञानवापी का क्या मतलब है? तो मस्जिद के नीचे आज भी ये पुराना कुआँ मौजूद है और इस कुएं को ज्ञानवापी कुआँ कहा जाता है, द वेल ऑफ विजडम। यहां से ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। और यही वो ओरिजिनल स्पॉट है जहां पर मंदिर हुआ करता था। और किंवदंतियां या जो प्रचलित कहानियां हैं वो यही कहती हैं कि जब औरंगजेब ने मंदिर को तोड़वाया तो उस समय जो मंदिर के पुजारी थे वो Shivling को लेकर इस कुएं के अंदर कूद जाते हैं ताकि Shivling खंडित ना हो, Shivling प्रोटेक्टेड रहे। और ये आज भी Shivling उसी कुएं के अंदर गर्भ में बैठा हुआ है। अब वो तो एग्जैक्टली एक्सकेवेशंस होंगे तभी पता चलेगा, क्योंकि ऐसा नहीं कि वो सेम नीचे दिख रहा है, उसके ऊपर बहुत सारा डेबरी वगैरह आ जाता है। एज ऑफ राइट now इसी ज्ञानवापी कुएं के ऊपर ये मस्जिद बनी हुई है और मस्जिद के अगर हम फोटोग्राफ्स देखते हैं तो उसमें मस्जिद की जो पीछे वाली दीवार है उसमें साफ तौर पर हिंदू आर्किटेक्चर के अवशेष नजर आते हैं। एक्चुअली जब मंदिर तोड़ा गया था तो उसकी सारी दीवारें नहीं तोड़ी गई, शायद पैसा नहीं होगा या फिर पूरा मस्जिद नया बनाने में टाइम ज्यादा लग रहा होगा, तो एक दीवार उन्होंने यहाँ पर बाकी रख ली, उसको रिटेन किया गया और उसी के आगे मस्जिद का स्ट्रक्चर बना दिया गया। तो यहाँ पर जो मस्जिद की ये दीवार है, that is called the Qibla wall which faces towards Mecca, तो वेस्टर्न वॉल बेसिकली, तो वो वेस्टर्न वॉल उसकी जो है उसमें साफ तौर पर यहाँ पर हिंदू मंदिरों के पिलर्स के अवशेष, डिजाइन एलिमेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। तो अभी के समय gyanvapi masjid जो है उसके जस्ट पास में एक नया मंदिर बनाया गया। ये नया मंदिर किसने बनाया? तो ये नया मंदिर बनवाया गया एटीन सेंचुरी में बाय राजा जय सिंह second of Amer. ये वही राजा जयसिंह है जिन्होंने जयपुर शहर की भी स्थापना करी है। तो ये राजा मान सिंह के वंशज हैं, इन्होंने बहुत सारे मंदिर बनवाए हैं। He was also one of the senior most military commanders and governor of many provinces during the Mughal time period. लेकिन इन्होंने अपने गवर्नरशिप का फायदा ये उठाया कि इन्होंने जगह जगह जहां पर भी ये गवर्नर रहे वहां इन्होंने बहुत मंदिर बनवाए। तो चाहे आप हरिद्वार देख लीजिए, चाहे आप वाराणसी देख लीजिए, इन सभी जगहों पर मंदिर, जंतर मंतर, ये सब कुछ राजा जय सिंह द्वितीय के द्वारा बनाया गया। He is called, he is the great builder of the eighteen century. Jaipur शहर की भी स्थापना इन्होंने करवाई थी। तो राजा जय सिंह और बाद में मंदिर में बहुत मेजर रेनोवेशंस या कंस्ट्रक्शन अहिल्याबाई होलकर के द्वारा भी करवाए गए। ये महारानी थी कहाँ की? इंदौर की। तो इंदौर की महारानी अहिल्याबाई होलकर, इन्होंने भी मेजर काम करवाया, क्योंकि हो सकता है कि राजा जयसिंह के समय काम पूरा नहीं हो पाया, तो इनके द्वारा भी वहां पर बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन करवाया गया 1780 के समय काल में। इसी समय भारत में अंग्रेज आ गए थे और कई अंग्रेज ऑफिसर्स ने इस gyanvapi masjid को स्केच किया था, उन्होंने ड्रॉइंग्स वगैरह बनाई है। तो उनमें साफ तौर पर कई जगह देखा जा सकता है कि ये हिंदू पिलर्स मंदिर के जो हिंदू आर्किटेक्चर के साइन है, ये यहाँ पर अभी भी मौजूद थे। तो प्रॉबेबली यही था कि जो उसका प्लिंथ लेवल है, वो मंदिर का जो बेस है वो रखा गया था और उसी के ऊपर मस्जिद ये बनाई गई थी। और सदर्न वॉल जो है इसको तो आज भी क्लियरली यहां पर देखा जा सकता है। 18वीं सदी के अंत तक अंग्रेजों का शासन इस एरिया पर हो चुका था और अंग्रेजों के टाइम पे इस जगह पर पूजा अर्चना को लेकर कई बार हिंदू मुस्लिम राइट्स भी हुए, प्रॉब्लम्स भी आई नाइनटीन सेंचुरी में। एक्चुअली जो मस्जिद है वो अगर यहाँ बनी हुई है तो जो नया मंदिर बनवाया गया महारानी अहिल्याबाई होलकर और राजा जय सिंह द्वितीय के द्वारा, वो उसके बिल्कुल पास में बनवाया गया है। So this is the temple and this is the mosque today. तो दोनों बिल्कुल पास पास में बने हुए हैं, लेकिन जो ओरिजिनल लोकेशन है वो उस पर आज ये मस्जिद बना हुआ है। तो आज के समय जितना भी लेटेस्ट डेवलपमेंट आप देखते हैं, अभी कुछ महीने पहले काशी विश्वनाथ कॉरिडोर और वो जो नया पूरा रिफर्बिश मंदिर है उसका इनॉग्रेशन किया गया, that is all situated here. तो 1809 में एक कोशिश हुई कि एक न्यूट्रल स्पेस में श्राइन बन जाए, लेकिन उसके बाद राइट्स शुरू हो जाते हैं। फिर अंग्रेजों ने यहाँ पर कंट्रोल कर दिया राइट्स को और दोनों के लिए रिस्ट्रिक्ट कर दिया वो एरिया। आज़ादी के बाद gyanvapi masjid को लेकर कोर्ट केस की बात चली, लेकिन उस समय ज्यादा प्रोमिनेंट जो मुद्दा था वो बाबरी मस्जिद अयोध्या राम जन्मभूमि वाला विवाद बन जाता है और उसको लेकर पूरी क्या हिस्ट्री चली वो आप सभी लोगों को मालूम होगा। 92 में बाबरी मस्जिद बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद में gyanvapi masjid का मामला भी वापस से कोर्ट में पहुंचता है और 91 में हिंदू पक्ष की तरफ से यहां पर मुकदमा दायर किया गया। अब देखिए इसका बहुत लंबा केस चल रहा है और इसमें दिक्कत यह है कि Places of Worship Act इसी समय पास हो जाता है, तो Places of worship worship act के कारण इस कोर्ट केस पर स्टे लग गया था। तो देखिए मुद्दा पूरा डिटेल में क्या है, इसमें बहुत लंबा कोर्ट केस है, अगर आप डिटेल में उसको जानना चाहते हैं तो ये Places of Worship Act वाला मेरा वीडियो देख सकते हैं। तो 97 98 तक वो केस एक बार खारिज हो चुका था और उस पर स्टे ऑर्डर लग गया था 22 साल के लिए। लेकिन 22 साल बाद जब ये 2020 में स्टे ऑर्डर खत्म हो जाता है, उसकी मियाद समाप्त हो जाती है, तो फिर से लोग अदालत में जाते हैं और कहते हैं कि मंदिर को रिस्टोर किया जाए, प्रोसीडिंग्स को रिज्यूम किया जाए। अब उसमें लोअर कोर्ट और इलाहाबाद हाई कोर्ट के बीच में पिछले साल काफी बैक एंड फोर्थ हुआ था। लोअर कोर्ट कह रहा था कि सर्वे किया जाए, हाई कोर्ट ने उसको क्वैश कर दिया।
लेकिन फाइनली जो ऑर्डर है वो सर्वे का वो दे दिया गया है। पिछले साल रिजेक्ट हो गया था एक बार, लेकिन अल्टीमेटली वो ऑर्डर दे दिया गया। तो अभी करंट स्टेटस क्या है पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। इस वक्त जो gyanvapi masjid का एक्सेस है वो रिस्ट्रिक्टेड है, only Muslims can visit that space और कोई वहां पर जाना अलाउड नहीं है। ये वहां के लोकल रूल्स हैं सिटी और गवर्नमेंट के लॉ एंड ऑर्डर को बनाए रखने के लिए। फोटोग्राफी पूरी तरह से वहां पर वर्जित है और पुलिस के हमेशा वहां पर जवान तैनात रहते हैं ताकि कोई भी दिक्कत ना हो, क्योंकि मंदिर मस्जिद की दीवार लिटरली एक ही है और बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। बार्ब्ड वायर वहां पर देखने को मिलता है, कंटीले तारों से इस पूरे एरिया को प्रोटेक्ट किया गया है। तो ये जो मस्जिद का स्ट्रक्चर है आप देख सकते हैं, इसके आसपास काफ़ी ऊंची फेंसिंग है। इनफैक्ट एक वॉच टावर भी बनाया गया है जहां से ये देखा जा सके कि कोई भीड़ वगैरह तो नहीं आ रही। और अभी जब मंदिर का रेनोवेशन चल रहा था तो उस समय यहाँ पर आसपास काफ़ी जैसे इस तरह से जेसीबी वगैरह चलाई गई थी। एरिया इज वेरी सेंसिटिव क्योंकि यहाँ कभी भी हिंदू मुस्लिम तनाव होने की आशंका बनी रहती है। तो अभी का स्टेटस मैंने आपको बता दिया। तो मंदिर मस्जिद बिल्कुल पास पास में है, दोनों के एक्सेस एंट्री गेट्स अलग हैं और अभी कोर्ट में केस चल रहा है। तो रीसेंट कोर्ट केस क्या है ये मैं आपको बता देता हूं। तो 91 से तो कोर्ट केस चल ही रहा है, लेकिन अब उसके लिए प्रूफ क्या है कि वो मंदिर है। तो कोर्ट ये बोलता है कि प्रूफ दिखाने के लिए उसकी वीडियोग्राफी करी जाए। तो रिसेंटली 5 महिलाओं ने एक अदालत में दरखास्त करी कि ये जो मस्जिद का स्थल है यहाँ पर श्रृंगार गौरी मंदिर है और श्रृंगार गौरी मंदिर इसी gyanvapi masjid के प्रेमाइसिस में है, तो वहां पर हमें पूजा अर्चना करने की अनुमति मिलनी चाहिए। तो वाराणसी के सिविल कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि आप एक वीडियोग्राफी और एक सर्वे कीजिए, asi को ये जिम्मा दिया गया। तो इस पूरे कॉम्प्लेक्स का आप सर्वे कीजिए, वीडियोग्राफी करिए, 5 मेंबर की टीम बनाई जाए और ये सर्वे अभी चल रहा है। तो 3 दिन का सर्वे था, हालांकि सर्वे में भी दिक्कत आई थी। पहले जो लोकल मुस्लिम कम्युनिटी है उसने उसका विरोध किया, लेकिन फिर कोर्ट का ऑर्डर आया कि नहीं सर्वे होगा, सिक्योरिटी प्रोवाइड करी जाए। तो अल्टीमेटली सर्वे हुआ और तीसरे दिन सर्वे के ये पता चलता है कि वहां पर एक Shivling मौजूद है। अभी एक बात ध्यान रखिए कि जो ये asi की सर्वे टीम थी इसकी रिपोर्ट ऑफिशियली प्रकाशित नहीं हुई है। इसकी रिपोर्ट ऑफिशियली कोर्ट में सबमिट करी जाएगी तब पब्लिक हो जाएगी। लेकिन जो कोर्ट में वकील हैं, जो इस कमेटी के भी सदस्य हैं, उन्होंने ये बात कही कि हमें Shivling दिखा है, ही वॉज ऑल्सो देयर, और इन्होंने मीडिया के सामने ये बात आज सुबह ही कही है, कल ही कह दी थी आई थिंक, कि Shivling हमें दिख चुका है, 3 फीट का एक Shivling है और कोई दिक्कत ना हो, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ना बन जाए, इसी आशंका से लोकल प्रशासन ने कोर्ट के आदेश पर इस एरिया को, इस प्रेमाइसिस को अभी सील कर दिया है और वहां पर सिक्योरिटी के लिए जिम्मा दे दिया है कि सभी ध्यान रखें, वहां पर सीआरपीएफ एटसेट्रा तैनात करी जाए ताकि यहां पर सिक्योरिटी बनी रहे। तो अब देखना यह होगा कि कोर्ट में जब ऑफिशियल रिपोर्ट आती है तो अदालत उसे क्या मानेगा। अब इसके बाद हो क्या सकता है, आपके दिमाग में यही आ रहा होगा कि मान लो कि वो Shivling है तो उससे क्या प्रूफ होता है। तो प्रूफ ये होता है कि डेफिनेटली टेम्पल वहां पर था और अभी जो बैक वॉल्स हैं उसके पुराने फोटोज अवेलेबल है, लेटेस्ट वीडियोग्राफी में और स्थिति स्पष्ट हो जाती है। तो क्या इस स्थल को अयोध्या राम जन्मभूमि के केस की तरह हिंदू पक्ष को ट्रांसफर किया जा सकता है? ये एक बहुत ही बड़ा सवाल है और ये कॉम्प्लिकेटेड सवाल है। देखिए, Places of Worship Act 91 में जो पास किया गया था उसमें यह कहा गया है कि 47 में आजादी के दिन अगर कोई अगर कोई बिल्डिंग मंदिर थी तो वो मंदिर रहेगी, मस्जिद थी तो मस्जिद रहेगी। तो उस 91 के कानून के अनुसार तो gyanvapi masjid मस्जिद ही रहेगी, लेकिन अगर भारत सरकार चाहे तो उसे asi के एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स के क्लॉजेस के तहत एक उसे पुरातत्व बिल्डिंग घोषित करके उसे अपने कंट्रोल में ले सकती है, asi के कंट्रोल में, लेकिन उसमें मंदिर बन सकता है नहीं, ये बहुत सारे उसमें दांव पेच होंगे, कानून बदलना पड़ेगा। So there can be an amendment brought, लेकिन वो बहुत लंबा पॉलिटिकल एक टसल चलेगा उसके लिए। तो देखते हैं कि आने वाले समय में क्या होता है। लेकिन एक बात तो तय है कि जो प्रूफ है वो शायद इस asi की रिपोर्ट में सामने आ जाएंगे कि वहां पर मंदिर है। तो इसी के साथ ये lecture हम समाप्त करेंगे। पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अल्ट्रा कॉम्बैट आ रहा है 22 मई को, इसमें जरूर शामिल हुई है। अट्रैक्टिव प्राइजेस और स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। क्वेश्चंस मेरे द्वारा भी बनाए गए हैं, इनको अटेम्प्ट कीजिए। और अनलॉक कोड यहाँ पर अगर कोई मांगा जाता है तो आप मेरा नाम वहां पर टाइप कर सकते हैं। Unacademy के लाइव कोर्सेज प्लेटफॉर्म पर चलते हैं और यहाँ पर आपको देश के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा पढ़ाया जाता है। Unacademy के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो आप उठा सकते हैं, इनका फायदा। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में वन ऑन वन मेंटरशिप आपको मिलेगी और अभी 20% डिस्काउंट चल रहा है कोर्सेज पर। 20% डिस्काउंट नहीं होता है, यूजुअली 10% होता है, तो you can get 1 year subscription for just 49,000 rupees. इसका फायदा उठाइए। ऑप्शनल जीएस दोनों की कोचिंग आपको एक साथ मिल जाएगी, दोनों की क्लासेस एक साथ मिल जाएगी, नोट्स सब मिल जाएगा आपको, notes etcetera, you will get everything. Practice MCQ booklets, 11,000 MCQs की बुकलेट्स आपको साथ में मिलेंगी। डाउट्स के लिए हमने स्पेशल सेशन सब प्रोवाइड कराए हैं। हर हफ्ते नए बैचेस बनते हैं, इन बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं। ईएमआई पर सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। सीएसई अश्योर के तहत 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर 1 ईयर एक्स्ट्रा आपको मिल जाएगा। प्राइसेस बढ़ने से पहले सब्सक्रिप्शन अवेल करिए। कोई भी डाउट है तो इस फोन नंबर पर कॉल कर सकते हैं between 10 AM to 7 PM। Pathfinder current affairs test series every Saturday 5 PM चलती है, इस-, इसको भी जरूर ज्वाइन कीजिए। जो Plus Te मॉडर्न हिस्ट्री का आज सुबह होने वाला था उसका हमने टाइम रात को 9 बजे किया है, क्योंकि उस समय क्लासेस क्रैश, क्लैश कर रही थी और कुछ टेक्निकल इश्यूज भी आ गए थे। Thank you very much, have a great day.